ओम श्री गुरुवे नमः। महाराज जी यानी कि राजेंद्र दास जी के जीवन की एक सत्य घटना है जो उन्होंने स्वयं सुनाई थी। यहाँ पर मैं गुरु जी का जो संबोधन है वो तित्य पहाड़ी बाबा जो राजेंद्र दास जी के गुरु हैं वो, और महाराज जी यानी कि राजेंद्र दास जी का जिक्र करूँगा। उन्होंने ये कहा, कथा सुनाई थी कि सबका संग करने योग्य नहीं है। राजेंद्र दास जी के एक गुरु भाई थे श्री अंगद दास जी, और उन्हें एक सिद्ध मिल गया था और वो उस सिद्ध के द्वारा ही ठगे गए थे। देखो कैसे कैसे लोग हैं कि एक सिद्ध ने उनके गुरु भाई को अंगद दास जी को ठग लिया था, और वो भी और कहीं नहीं, बरसाने में ही ठग लिया था। वृंदावन बरसाना जो है वहाँ पर ठग लिया था। और जगह तो हम कहते ही हैं, पर प्रभु की छत्र छाया में भी कुछ लोग ऐसे हो जाते हैं जो लोगों को ठग लेते हैं। उन्होंने वैसे तो वो जो है, क्योंकि राजेंद्र दास जी के गुरु भाई थे तो तित्य पहाड़ी बाबा से दीक्षित थे, उन्हीं के आश्रम में रहा करते थे। पर जो गुरुजी थे तित्य पहाड़ी बाबा, वो कभी भी किसी संत को किसी भी साधु के पास जाने से नहीं रोकते थे। अब उनसे बस एक गलती हो गई थी अंगद दास जी से कि उन्होंने अपने गुरुदेव से ये नहीं पूछा कि मैं उनके पास जाऊं या ना जाऊं, या वो व्यक्ति किस तरह के हैं। उन्होंने अपने गुरुदेव से कुछ भी इस तरह का जिक्र नहीं किया और वो चले गए। उस सिद्ध ने उनसे क्या कहा था? उस सिद्ध ने उनसे कहा कि मैं तुम्हें प्रेम लक्षणा रस रूपी भक्ति कराऊंगा और साक्षात श्री जी का साक्षात्कार दर्शन करवाऊंगा। ये उन्होंने कहा था। इसलिए वो उनके साथ बरसाने में चले गए और वहीं रहकर जो वो बताते वो सब करने लगे। वो जो ठग थे, सिद्ध ठग, उन्होंने कहा कि भाई ये जो धन है ये तुम्हारे इसमें साक्षात्कार में भक्ति में रुकावट बना हुआ है। उस समय यानी कि आज से लगभग लगभग तेईस चौबीस वर्ष पहले अंगद दास जी के पास लगभग चार, चार लाख रुपए थे, जिनकी बहुत वैल्यू थी। अब वो उन्होंने पूरे के पूरे चार के चार लाख एक एक पाई उस सिद्ध को दे दी। यहाँ तक कि उन्होंने सिद्ध के कहने से जो तिलक लगाते थे वो तिलक लगाना भी छोड़ दिया। अरे तिलक विलक लगाओ, कुछ नहीं, इससे कुछ नहीं होगा। क्या हमारे महाराज जी तो कहते हैं तिलक नु के नहीं नहीं, ये एक साक्षात्कार में रुकावट है, इसे मत लगाओ। वो प्याज भी खाने लगे। उन्होंने कहा जैसे आलू होता है और अरबी होती है, इसी तरह से एक कंद होता है, क्या नाम है, प्याज, प्याज भूनो चटनी खाओ। और यहाँ तक कि उन्होंने उन्हें तम्बाकू खिलाना भी सिखा दिया। वो सुरती होती है ना, तो सुरती को कहने लगे कि इससे सुरत लगती है तो इसे तुम खाया करो। शुरू में तो अंगद दास जी को चक्कर वगैरह आए, पर जो है धीरे धीरे अभ्यास हो गया और वो भी सुरती यानी कि तम्बाकू खाने लगे। ऐसा ही होता रहा और भैया वो जो है रात दिन उनसे सेवा वगैरह करवाने लगे। एक बार राजेंद्र दास जी और जो उनके गुरुदेव थे तित्या पहाड़ी बाबा कथा करने के लिए बरसाने गए हुए थे, तो उन्हें कुछ समय मिला कथा से, तो गुरु जी जो थे तित्या पहाड़ी बाबा वो कहने लगे, अरे पंडित जी, वो जो है राजेंद्र दास जी को पंडित जी कहते थे कि पंडित जी के हमारा वो शिष्य जो है अंगद दास भी यहीं पे रहता है, चलो उससे मिलकर आते हैं। सुना है वो एक सिद्ध के सिद्ध के साथ रह रहा है, अगर वो सिद्ध हुआ तो उन सिद्ध के भी दर्शन कर लेंगे, नहीं तो अपने शिष्य से अंगद दास से तो मिल ही आएंगे। ये कहते हुए दोनों मूर्ति पैदल पैदल जो है वहाँ पर सूरज कुंड है उधर की तरफ चल पड़े। और रास्ते में एक राधा बाग पड़ता है, वहाँ पर सामने से अंगद दास जी आते हुए दिखाई दिए। उनके हाथ में कमंडल था, कमंडल में जो है वो देसी गुलाब से भरा हुआ कमंडल था। तो इधर से rajendradasjimaharaj और उनके गुरुदेव और उधर से आमने सामने आए। अब जैसे ही अंगद दास जी ने गुरुदेव को देखा वो तुरंत साष्टांग लेट गए। और दोपहरी का समय हो रहा था, पूरा मतलब रेत वगैरह भी तप रही थी, पर वो साक्षात लेटकर और उनके पैरों को पकड़कर रोते ही रहे। यहाँ तक कि उनके पैर भी उन्होंने अपने आंसू से ही धो डाले। कुछ समय बाद गुरुजी ने कहा तित्या पहाड़ी बाबा ने कि अरे अरे कोई बात नहीं, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, भजन करो, भजन करो, भजन करो। और उन्हें खड़ा कर दिया कि ये फूल अच्छा साक्षात श्री राधा जी के लिए लेके जा रहे हो, ईश्वर करे तुम्हें उनके दर्शन हो। ये कहकर कि तुमसे मिलने आए थे और तुमसे मिल लिए तो अब हम चलते हैं, ये कहकर वो वहाँ से चल दिए। अब वो जो है उस सिद्ध ने जो है अंगद दास जी को एक समय दे रखा था कि भाई इस समय तक हम तुम्हें साक्षात्कार करवा देंगे। अब वो समय भी चूक गया, पर उन्हें किसी भी तरह की कोई भी अनुभूति नहीं हुई। अब वो उस सिद्ध के पास गए कि भाई हमने आज तक जिन गुरुओं का स-, क्या नाम है संग किया है, वो उनका मन क्रम वचन से हर बात सिद्ध सत्य निकली है, और एक तुम हो कि तुम्हारी सारी बातें आज तक झूठी हैं, जो भी तुम कहते हो वो झूठ ही होता है, ना कुछ अनुभव हुआ हमें ना कुछ वो हुआ। तो उन्होंने कहा कि भैया हम कुछ नहीं जानते, चाहे अपनी ज़मीन बेचो, घर बेचो, कुछ करो, ब्याज नहीं दे सकते कोई बात नहीं, पर हमारा एक एक पैसा, एक एक रुपया हमें वापस करो। तो जो वो सिद्ध थे वो बोले, अरे हम तो तुम्हारे धैर्य की परीक्षा ले रहे थे, अब जो है हम तुम्हें साक्षात्कार करवाते हैं, लो ये जल पी लो।
अब जैसे ही अंगद दास जी ने वो जल पिया, वो तुरंत ही पागल हो गए। ऐसे पागल हो गए कि उन्हें अपने शरीर की शुद्धि का भी बोध नहीं रहा, मलमूत्र त्यागने का भी बोध नहीं रहा। पर वो पता नहीं कैसे घूमते घामते किसी प्रकार हनु हनुमानगढ़ी के वो नागा थे, मतलब ब्राह्मण शरीर, वो घूमते घामते सुदामा कुटी में महाराज जी के पास, यानी कि राजेंद्र दास जी और तित्या पहाड़ी बाबा के पास पहुंच गए कैसी करके। अब वो उनके कमरे में गुरुजी ने कहा, आओ महानुभाव आओ, आओ श्रीमान जी आओ। पर वो तो विक्षिप्त रूप में थे अंगद दास जी, तो उन्होंने महाराज जी को पता नहीं क्या क्या कहा। ऐसे ऐसे सब नागा जब क्रोध में आते हैं ना तो बहुत बुरे बुरे शब्द और वो कहते हैं कि घुसेड़ दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, पता नहीं क्या क्या कहा। तो गुरुजी ने कहा कि कोई बात नहीं। उन्होंने एक बच्चे की तरह, जैसे कोई अपने बच्चे का लालन पालन करता है, इस तरह से अंगद दास जी का उन्होंने सेवा की और सभी से कहा कि भाई ये जो शरीर है ये इनका ब्राह्मण शरीर है और ये हनुमानगढ़ी के वैसे भी नागा है और शिष्य भी है, तो हमें जो है इस समय इस ब्राह्मण शरीर की रक्षा करनी चाहिए। कोई बात नहीं, वो धीरे धीरे करते रहे इसी तरह से और वो धीरे धीरे ठीक भी होने लगे। महाराज जी बताते हैं कि जब गुरुजी वहाँ पर नहीं होते थे तो क्या नाम है वो हमें भी नहीं सोने देते थे। रात को हमें हिलाकर जगा देते, लाइट जला देते और क्या नाम है कई बार हमारा गला वगैरह भी पकड़ लेते और मिस मिसा कहते, इस बुढ़े ने इस हाथ की सारी विद्या इस हाथ पर रख दी, यानी कि राजेंद्र दास जी के हाथ पर रख दी। बड़ा मिस मिसा के कहते थे। और फिर बता तेरे साथ क्या किया जाए, ऐसे करके कहते। तो गुरु जी महाराज जी जो है राजेंद्र दास जी कहते कि आप तो हमारे वैसे भी बड़े भाई हैं, जैसा आपको अच्छा लगे, जैसे आपको खुशी मिले, आप हमारे साथ वैसा ही कहें। लोग तो उन्हें यहाँ तक कहते थे महाराज जी को कि भैया आप उस कमरे में मत सोया करो, किसी दिन रात को गुस्से में मिसमिसा के वो आप तुम्हारा गला ना दबा दें। पर राजेंद्र दास जी ने कहा कि भैया मैं अपना आसन नहीं छोड़ूंगा, चाहे कुछ हो जाए। अब वो जो है इस बात से पर प्रसन्न भी हो जाते थे, इस तरह के विक्षिप्त हो गए थे। अंगद दास जी जब राजेंद्र दास जी के इस तरह के वचन सुनते तो कहते, अरे पंडित तेरे यही वचन सुनकर तो मेरा क्रोध एकदम शांत हो जाता है, गुस्सा हमारा चला जाता है, पर चलो कोई बात नहीं, घी कटोरी में गया और कटोरी भी अपनी थाली में है, तो कोई बात नहीं, विद्या हमको मिली तुमको मिली, कोई बात नहीं। धीरे धीरे सेवा से और तित्य पहाड़ी बाबा की कृपा से अंगद दास जी धीरे धीरे ठीक होने लगे और एक दिन वो पूर्ण रूप से स्वस्थ हो गए। जब वो पूर्ण रूप से स्वस्थ हो गए तो वो महाराज जी के यानी तित्य पहाड़ी बाबा के पास आकर रोने लगे, महाराज जी विक्षिप्त अवस्था में मैंने क्या क्या किया ये तो मुझे बिल्कुल भान भी नहीं है, पर लोग जैसा मुझे बताते हैं मैं हर चीज़ के लिए क्षमा मांगता हूँ।
पर वह मेरे साथ इस तरह का मतलब ठगी क्यों हुई, जबकि मैंने आपके चरणों के सिवा किसी और का संग नहीं किया, साथ नहीं किया, ना ही और कुछ किया, पर फिर भी मेरे साथ इस तरह का क्यों हुआ? तो महाराज जी जो हैं, जो गुरुदेव थे, उन्होंने कहा कि भाई हम कभी भी किसी संत को किसी गुरु के, किसी सिद्ध के पास जाने से नहीं रोकते, पर क्या वहाँ जाने से पहले तुमने हमसे पूछा था, हमसे आज्ञा ली थी, या बीच में जब तुम्हारे साथ कुछ ऐसा हो रहा था तो तुमने हमें बताया था कि नहीं बताया था? क्या उसने मना किया था कि अगर किसी को बता दोगे तो तुम्हें जो है साक्षात्कार नहीं होंगे श्री जी के। तो अगर कोई इस तरह से कहता है या प्रेम पैसे लेकर कोई कल्याण की बात करता है, अर्थात वहाँ पर कल्याण नहीं है। तो इस का कथा कहने का अर्थ ये है कि सबका संग करने योग्य नहीं होता है। गुरु को भी सोच समझकर बनाना चाहिए, बहुत ही ढंग से देखना चाहिए कि कौन हमारे लायक है, कौन हमारे लायक नहीं है। तो भक्तों, आप भी गुरु चुने, बहुत ही ठोक बजा कर चुने, बहुत सोच समझ कर चुने। जो पैसे से आपका कल्याण करता हो, इसका मतलब वो गुरु नहीं है। बोलो बांके बिहारी लाल की जय।